Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। तो दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि यार आप लोग अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे। यार आप लोग का सिलेबस तो हम लोग पहले कंप्लीट कर चुके हैं। जितना भी सेवन स्टैंडर्ड के अंदर साइंस का सब्जेक्ट है, यानी जितना भी चैप्टर्स है, मैथ्स का जितना भी चैप्टर्स है, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, सिविक्स है, ये सभी चीज हमने ऑलरेडी पढ़ा के वीडियोस अपलोड करके हमारे चैनल के ऊपर रखा हुआ है। आप डायरेक्टली सर्च करो तो भी मिल जाएगा, या फिर हमारे प्लेलिस्ट में चले जाओ, थोड़ा स्क्रॉल करना, प्लेलिस्ट में ढूंढना पड़ेगा 7th science का किधर है, 7th maths का किधर है, 7th history का किधर है। वो प्लेलिस्ट को फोल्डर को ढूंढो, वो फोल्डर्स में आपको सारे वीडियोस देखने मिल जाएंगे। तो अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहो। और एक और चीज, आप लोग का अभी अभी जो सेमेस्टर एग्जाम्स खत्म हुआ, यानी दिवाली के पहले वाला जो एग्जाम था कंप्लीट हो गया, और उम्मीद करता हूं कि आप लोग के एग्जाम्स के बाद जो आपके रिजल्ट है वो अच्छी तरीके से आएंगे। तो फटाफट से पहले तो कमेंट करके बताओ कि कितने लोगों को कैसा मार्क्स मिला है, कौन से सब्जेक्ट में कैसा मार्क्स मिला है और कितना अच्छा तरीके से मार्क्स आया इस बार। फटाफट से कमेंट करके बताना, मैं आप लोग का वेट करूंगा, ठीक है। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं यार, सेवन स्टैंडर्ड का सिलेबस तो कंप्लीट है, लेकिन हम आपको बीच-बीच में एक्सरसाइज जो है आप लोग का साइंस सब्जेक्ट का, उसका Concept Solutions प्रोवाइड करते हैं। तो आज अगेन एक और बेहतरीन चैप्टर जिसका नाम है, क्या नाम है दोस्तों, that is the measurement of physical properties. तो ये चैप्टर चैप्टर नंबर 6 है, ठीक है। वैसे मैं आपसे एक, एक और चीजें पूछना चाहता हूं कि आप लोग को इसके आगे के चैप्टर्स के भी कंटिन्यूस एक्सरसाइज के Concept Solution चाहिए तो प्लीज उस चैप्टर के नाम मुझे कमेंट करना, ठीक है। कौन से चैप्टर आपको आगे आने वाले एग्जाम्स में आने वाले हैं, उस चैप्टर के नाम मुझे कमेंट करना, उस चैप्टर का मैं सबसे पहले बनाऊंगा, ठीक है। तो आप लोग कमेंट फटाफट से करना, जो भी आप लोग को सही लगता है उस हिसाब से आप कॉमेंट कर सकते हो और फटाफट से हमें बता सकते हो, ठीक है। अब ये जो चैप्टर है मेजरमेंट ऑफ फिजिकल प्रॉपर्टी, इसका एक्सरसाइज का Concept Solution आज हम आपको बताने वाले हैं। जितने भी क्वेश्चन है उसका पूरा कॉन्सेप्ट आपको एक्सप्लेन करेंगे ताकि आप लोग को समझ में आ जाए और इजी तरीके से आप फिर लर्न कर सको, ठीक है। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे। तो देखो यार, हमारे वीडियोस है तो आप अच्छे तरीके से देखते रहो, keep watching, keep studying and keep rocking also, ठीक है। एंड साथ में सिलेबस जितना है हो चुका है, और Instagram पे अभी तक आपने मुझे फॉलो नहीं किया तो जरूर से कर लेना, वहां पे एक फैमिली हमारी कंप्लीट हो जाएगी यार, ठीक है ना। बहुत सारे बच्चे लोग हमसे हमको वहाँ पे फॉलो करते हैं और कुछ भी सवाल होता है उनका या फिर कुछ भी आप मुझे पर्सनल लेवल पे भी बात करना चाहते हो, उधर लोग मुझे मेंशन करते हैं, तो आप भी कर सकते हो। लिंक ऑल्सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। चलिए शुरुआत करेंगे वीडियो की। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, देखो अगर आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे, बहुत अच्छी तरीके से देखना, ठीक है। सबसे पहले देखो कि write answer to the following question in your own words. ऐसे क्वेश्चंस बहुत बार आते हैं, आपको अपने खुद से ओन वर्ड्स में लिखना होता है, तो थोड़ा बहुत टूटा फूटा चल जाता है, लेकिन ज्यादा भी मत तोड़ना फोड़ना, तो थोड़ा सा दिमाग लगा के अच्छी तरीके से हम लोग पढ़ेंगे। और कॉन्सेप्ट तो हमने ऑलरेडी सीखा हुआ है इस चैप्टर का, आपको याद होगा इस चैप्टर के बारे में। अगर जिन्होंने लेक्चर्स नहीं देखे, सबसे पहले जाके इस चैप्टर का जो लेक्चर वीडियो हमने डाला है वो जाके देख लो, आपको पूरा कॉन्सेप्ट याद आ जाएगा। फिर उसके बाद ये एक्सरसाइज का जो Concept Solution है वो हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन पूछा है, why is the weight of the same object different on the different planets. मतलब क्वेश्चन ये पूछा है कि हम अलग अलग प्लैनेट्स में जाते हैं, जैसे नॉर्मल तो है नहीं कि हम हमेशा जाएंगे, लेकिन समझ लो कि कोई स्पेसक्राफ्ट से कोई एस्ट्रोनॉट है वो जा रहा है एक प्लैनेट से दूसरे प्लैनेट। अभी हम लोग अर्थ के ऊपर है, पृथ्वी के ऊपर है, लेकिन मैं समझ लो मार्स के ऊपर चला गया, मैं मून के ऊपर चला गया, मैं जुपिटर के ऊपर चला गया, मैं अलग अलग प्लैनेट्स पे से जा रहा हूं। तो क्वेश्चन ये पूछा है कि अगर हम लोग डिफरेंट डिफरेंट प्लैनेट्स पे जाते हैं, जो एक ही ऑब्जेक्ट का जो वेट होता है वो अलग अलग क्यों होता है? Weight of the same object different और डिफरेंट प्लैनेट्स। मतलब समझ लो कि ये एक चीज है, इसका समझ लो एक किलो वजन है, एक किलो इसका वजन है, तो अर्थ के ऊपर एक किलो है, लेकिन किसी और प्लैनेट पे जाऊंगा तो ये एक किलो नहीं रहेगा, कुछ और हो जाएगा। तो ये अलग अलग क्यों होता है? तो सबसे पहली बात इसका जो रीजन है, सिंपल लैंग्वेज में बताऊं तो देखो वेट का मतलब क्या होता है? Weight is nothing but what? Weight is equal to mass into mass into gravity, यानी कि ग्रेविटी का फर्क पड़ता है। तो W is equal to M G होता है, यानी मास तो उस ऑब्जेक्ट का सेम रहेगा, जितना भी इंटरनल मैटर उसके अंदर प्रेजेंट है वो तो सेम है, लेकिन because of the gravity value, क्योंकि अर्थ के ऊपर जो ग्रेविटी का वैल्यू है वो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, लेकिन आप किसी और प्लेनेट पे जाओ तो कम हो सकता है, किसी और प्लेनेट पे जाओ तो अलग अलग हो सकता है। यानी कि ग्रेविटी का जो वैल्यू होता है दोस्तों वो अलग अलग होता है डिफरेंट डिफरेंट प्लैनेट्स पे। तो अगर डिफरेंट डिफरेंट प्लैनेट्स पे ग्रेविटी का वैल्यू है तो समझ लो जब ग्रेविटी मल्टीप्लाई हो जाएगा मास से तो वेट जो बनेगा वो भी अलग अलग बनेगा। तो इसका सिंपल सा आंसर है because the gravity on the different different planets is different and that is why the mass, that is that is why the weight of any object changes from planets to planets. हम जब भी दूसरे दूसरे प्लैनेट्स पे जाते हैं तो उसका वेट अलग अलग होता है। ये था पहले क्वेश्चन का आंसर, समझा? Second question, what precautions will you take to make accurate measurement in day to day affair? हम जब मेजरमेंट करते हैं, क्योंकि इस चैप्टर में पूरा मेजरमेंट का खेल है, जब हम लोग मेजरमेंट करते हैं, कोई भी चीज का मेजर निकालते हैं, जैसे हम लोग मार्केट में जाते हैं एक किलो सब्जी खरीदते हैं तो वो तराजू लेके एक किलो दिखाता है, या फिर जो इलेक्ट्रॉनिक वेइंग मशीन है उसमें रखता है, हमें पता चलता है। तो हमें क्या सावधानी बरतनी है, प्रिकॉशंस क्या लेना पड़ेगा? तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि हम लोग को यह चेक करना पड़ता है कि जो भी डिवाइस जो भी डिवाइस यानी जो भी तराजू है, जो भी चीजें हैं, उसको अगर हम यूज कर रहे हैं वो प्रॉपर है कि नहीं, मतलब वो प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है कि नहीं। अगर वो खराब नहीं है तो अच्छी बात है, लेकिन खराब है तो उसको चेंज करने की जरूरत है। तो प्रॉपर है कि नहीं, अप्रोप्रिएट है कि नहीं, समझ में आ रहा है, वो प्रॉपर कंडीशन में है कि नहीं, वो चेक करना पड़ेगा। क्योंकि कभी कभी कुछ चीजें खराब होती है। आप जब तराजू से वजन नापते हो तो आप ये चेक करो कि कहीं उसके नीचे मैग्नेट तो नहीं लगाया उसने, कहीं पे चीजें जो काटा होता है वो कभी टेढ़ा मेढ़ा तो नहीं है। जब इलेक्ट्रॉनिक वेइंग मशीन में आप रखते हो तो क्या वो जीरो पे सेट है क्या, ये सब चीज देखना पड़ता है हम लोग को। तो उसका कंडीशन हो गया, ठीक है ना। फिर देखो कि वो प्रॉपरली यूज कर रहा है क्या। कुछ लोग ना आप लोग को एड़ा बनाने के चक्कर में प्रॉपरली यूज नहीं करते, इधर पे कुछ वेट रख देंगे और यहाँ पे फटाफट से वजन करके देंगे। तो आप देखो कि वो जो इंस्ट्रूमेंट है, वो जो मेजरमेंट कर रहा है वो प्रॉपरली यूज कर पा रहा है कि नहीं। कम से कम ये चेक करो कि hand made error, hand man made error जिसको बोलते हैं।
एरर, कुछ लोग गलतियां कर देते हैं, ठीक है ना, मेजरमेंट के टाइम गलतियां करते हैं तो उस गलती से भी गलत आंसर आ सकता है, मतलब मेजरमेंट अलग आ सकता है। तो ये सभी छोटी छोटी चीजें हैं वो ध्यान में रखने की जरूरत है। फिर आपने चेक करना है कि जो वेट है वो स्टैंडर्ड वेट है कि नहीं। स्टैंडर्ड वेट मतलब अगर ये जो वेट होता है ना इस प्रकार का ऐसा वेट होता है, उसमें वन केजी लिखा है, आपने देखा होगा वन किलो लिखा रहता है, लेकिन वो प्रॉपर एक किलो का ही है क्या, तो उसको किसी और वेइंग मशीन में वेट करके देखो कि क्या वो वजन जो उधर रख रहा है वो वाकई में एक किलो है क्या। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है, मार्केट में जाता हूं ना जब भी मैं, देखो मार्केट का शॉपिंग सब्जी वब्जी मैं ही लाता हूं, मेरे घर का जिम्मेदारी उठाता हूं मैं, ठीक है। तो आप लोग भी कभी जाते होंगे सब्जी खरीदने, समझ लो एक किलो बटाटा लेने गए, आलू लेने गए, बटाटा लेने, वो एक किलो लो, तो वो लोग पत्थर रखते हैं। एक मैंने देखा था, मैं मैं खुद ही था, तो वो एक किलो का ऐसा, मैंने बोला एक किलो आलू दे दो, तो उसने क्या किया, एक बड़ा सा पत्थर लिया, तराजू के एक साइड रखा, बहुत पहले की बात है, छह सात साल पहले की बात है, एक तराजू में एक साइड पत्थर रखा और एक साइड आलू ऐसा डाल रहा था और एक साथ देखा था, देखो सर एक किलो हो गया, ये लो, थैली में डाल के दे रहा था। मैंने बोला कि भाई तू ये जो एक किलो का जो पत्थर का दावा कह रहा है ये वाकई में एक किलो है क्या? बोलता है अरे सर एक किलो ही है, हमने नापा हुआ है। मैं बोला दिखा, तो मैंने वो पत्थर लिया और बाजू वाले की दुकान में मापा तो वो था 950 ग्राम, मतलब 50 ग्राम कम था। तो मैंने उसको बोला कि यार ये तो 50 ग्राम कम है। वो क्या बोलता है, अरे सर 50 ग्राम ही है तो है। तो सोचो दोस्तों, एक इंसान से अगर वो 50 ग्राम का घपला कर रहा है तो यार कितने लोग आते होंगे उसके पास, तो कितना ज्यादा प्रॉफिट होता होगा उसको, कितना कमाता रहेगा और कितना उसने फ्रॉड किया है। तो ये सभी चीज होती है। तो स्टैंडर्ड वेट है कि नहीं वो भी आपको चेक करना पड़ेगा, समझ में आया? तो इस प्रकार से अगर आप सावधानी बरतोगे तो आप लोग का मेजरमेंट बराबर आएगा हमारे डे टू डे लाइफ में। तीसरा, what is the difference between mass and weight. देखो जो मास होता है ना, ये मास और वेट की अगर मैं बात करूं, ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। जैसा मैंने आपको बताया, मास अलग है, वेट अलग है। जो मास होता है ना, ये क्या होता है कि कितना मैटर उस बॉडी के अंदर प्रेजेंट है, that is the how much matter is present inside the body. और वेट का मतलब क्या होता है कि ये कितना है दोस्तों, वेट का मतलब क्या हो जाएगा, जो force exerted, weight is nothing but force exerted due to gravity, ठीक है, ड्यू टू ग्रेविटी। समझ में आ रहा है? यानी कि जो वजन होता है मास वाला, वो उसका खुद का वेट है। जैसे कि ये है, इसके अंदर कितना वजन प्रेजेंट है, मतलब कितना मैटर प्रेजेंट है, ये इसका मास हो गया। लेकिन ये इसके ऊपर कौन सा ग्रेविटी लग रहा है, वो वजन को कह लेंगे हम लोग वेट। ये चीज जो मास होगा वो हर जगह सेम होता है, लेकिन जो वेट होता है वो हर जगह डिफरेंट हो सकता है बिकॉज ऑफ द ग्रेविटी, ठीक है, समझ में आ रहा है। तीसरा चीज और क्या मैं क्या बोल सकता हूं कि जो मास होता है वो जीरो कभी नहीं हो सकता। मुझे एक बात बताओ, ये पेन है, मार्कर जो भी है, ये कभी जीरो हो सकता है क्या? इसका वजन कभी जीरो हो सकता है क्या? कुछ तो वजन है ना, दस ग्राम, सौ ग्राम, पचास ग्राम, कुछ तो वजन होगा। लेकिन अगर मैं कहीं पे इसको लेके चला गया आउट ऑफ द प्लैनेट, कहीं पे भी दूसरे जगह चले लेके चला गया और वहां पे ग्रेविटी का वैल्यू जीरो है, तो mass multiply by gravity will be zero, मतलब वेट मेरा जीरो हो सकता है। समझ में आ रहा है? मास कभी जीरो नहीं हो सकता, लेकिन वेट जीरो हो सकता है। एंड लास्ट में यूनिट, इसका एसआई यूनिट जो होता है किसका, मास का, वो केजी में नापा जाता है। मतलब कोई भी कोई भी चीज का मास नापना है तो केजी में नापते हैं, लेकिन कोई भी चीज का वेट नापते हैं तो वो न्यूटन में नापा जाता है। न्यूटन इज द साइंटिस्ट जिसने डिस्कवर किया था, एन से नापा जाता है न्यूटन। समझ में आया, क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत इजी तरीके से, अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर वन। इस प्रकार से अपने ओन वर्ड्स में आप आंसर बना के लिख सकते हो, पूरा कॉन्सेप्ट मैंने समझा दिया है। क्लियर है? क्लियर है दोस्तों? आगे बढ़ जाओ, क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर टू क्या है। क्वेश्चन नंबर टू आपका मैच द पेयर है। हेडिंग लिखा नहीं मैंने, मैच द पेयर। फटाफट से सॉल्व करेंगे। देखो पेयर करना है बस फटाफट से, आप लोग सामने सामने लिखना, लेकिन मैं पेयर करके दिखाऊंगा। देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे आप देखोगे सबसे पहले है वेलोसिटी, वेलोसिटी का, और यहाँ पे आप देखोगे तो यूनिट्स लिखा हुआ है। तो वेलोसिटी क्या होता है, मीटर पर सेकंड। देखो मीटर पर सेकंड किधर है, मीटर पर सेकंड, देखो ये वाला, तो वेलोसिटी का आ गया मीटर पर सेकंड। फिर एरिया क्या होता है, मीटर स्क्वायर होता है। देखो कहीं पे मीटर स्क्वायर लिखा है क्या, metre square, metre square, metre square, ये देखो स्क्वायर मीटर लिखा हुआ है, मतलब एरिया का हो जाएगा ये वाला। वॉल्यूम क्या होता है, लीटर में नापते हैं ना, कितना वॉल्यूम है, एक लीटर का बॉटल, दो लीटर का बॉटल, तो वॉल्यूम होता है उसका, लीटर हो गया। मास हमेशा केजी में होता है, अभी अभी तो देखा मास हमेशा केजी में होता है, यानी किलोग्राम में होता है, और डेंसिटी होता है जो बच गया वही रहेगा, यानी केजी पर मीटर क्यूब होता है, यानी किलोग्राम पर सीएम क्यूबिक मीटर, ठीक है ना, ऐसा होता है ना। डेंसिटी का वजन, डेंसिटी का यूनिट क्या होता है, केजी पर मीटर क्यूब, यानी केजी पर क्यूबिक मीटर, यही है ना, आ गया ना डेंसिटी का वैल्यू। तो ये सब चीज ऑलरेडी हमने पढ़ा हुआ है, जिसने लेक्चर नहीं देखा इस चैप्टर का, जाओ पहले लेक्चर्स देखो यार, तीन चार लेक्चर होंगे इस चैप्टर के, ढूंढो जाके, हमारे यूट्यूब पे टाइप करोगे डायरेक्ट इसका चैप्टर का नाम टाइप करना और देखना, तो आपको बहुत अच्छी तरीके से मिल जाएगा। तो अच्छी तरीके से बस पढ़ते रहो, बस इतना ही बोलना चाहूंगा, करेक्ट है। अब चलते तीसरे क्वेश्चन के ऊपर। क्या है तीसरा क्वेश्चन, देखो ध्यान से क्या बोल रहा है तीसरा question, explain the giving examples. Example के साथ एक्सप्लेन करना है। स्केलर क्वांटिटी क्या होता है, देखो यार हमने पढ़ा हुआ है, स्केलर क्वांटिटी एक ऐसा क्वांटिटी होता है जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या होता है, मैग्नीट्यूड प्रेजेंट होता है, डायरेक्शन प्रेजेंट नहीं होता है। ओनली मैग्नीट्यूड, ओनली उसका खुद का एक वजन रहेगा या फिर खुद का एक वैल्यू रहेगा, लेकिन कोई डायरेक्शन नहीं रहेगा। तो ओनली मैग्नीट्यूड प्रेजेंट होता है। एग्जांपल्स क्या हो सकते हैं, एग्जांपल्स स्केलर क्वांटिटी के बहुत सारे एग्जांपल्स है। अगर मैं बात करूं स्केलर के एग्जांपल्स की तो हो जाएगा डिस्टेंस हो जाएगा, स्पीड हो जाएगा, ठीक है ना, डिस्टेंस हो गया, स्पीड हो गया, ठीक है ना, टाइम हो गया। ये सभी के सभी एग्जांपल्स जो है दोस्तों, ये कौन से एग्जांपल्स है, ये आपके स्केलर क्वांटिटी के एग्जांपल्स है। क्यों? क्योंकि इनका खुद का एक वैल्यू है। जैसे कि डिस्टेंस का खुद का एक वैल्यू है, लेकिन डिस्टेंस किधर, कौन सा डिस्टेंस मुझे पता ही नहीं है, कोई डायरेक्शन। स्पीड का एक वैल्यू है लेकिन डायरेक्शन नहीं पता है, तो ये सब कौन से वैल्यू है, ये स्केलर क्वांटिटी है। वैसे दूसरा होता है वेक्टर क्वांटिटी। वेक्टर क्वांटिटी जिसके पास हैव, ये ऐसे क्वांटिटी होते हैं which are having magnitude, magnitude तो होता ही है लेकिन एज वेल एज डायरेक्शन, ठीक है, having the magnitude as well as direction, मतलब मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होता है। तो मैग्नीट्यूड भी है और डायरेक्शन भी है, तो ये दोनों अगर है तो वो क्वांटिटी क्या कहलाएगा, वेक्टर क्वांटिटी कहलाएगा। समझ में आया? इसके एग्जांपल्स क्या हो जाएंगे, जैसे कि डिस्टेंस एक स्केलर क्वांटिटी है, लेकिन डिस्टेंस का जो वेक्टर क्वांटिटी है वो है डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, ठीक है, that is the shortest possible distance from starting from to end point. तो उसका एक, एक डायरेक्शन निर्धारित है ना, starting from end point, shortcut possible distance, that is the displacement. उसके अलावा स्पीड मेरा स्केलर क्वांटिटी है, लेकिन जो वेलोसिटी होती है वो क्या होती है, वेक्टर क्वांटिटी होती है, क्योंकि ये है velocity is nothing but displacement per unit time. तो डिस्प्लेसमेंट अगर खुद वेक्टर क्वांटिटी है तो वेलोसिटी भी क्या होगा, एक वेक्टर क्वांटिटी होगा। क्लियर है, समझ में आ गया? तो इस प्रकार से आप लोग इसको लर्न कर सकते हो। तो ऐसे क्वेश्चंस भी एग्जाम में काफी ज्यादा पूछे जाते हैं। इसके बीच में कभी-कभी डिफरेंस बिटवीन भी पूछा जाता है स्केलर क्वांटिटी और, अ, अपना वेक्टर क्वांटिटी के बीच में। क्लियर है, कर पाओगे आप लोग? ठीक है, तो ये हो गया, अच्छी तरीके से लर्न कर लेना है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, explain giving examples the errors that occur while making measurement. जब हम लोग मेजरमेंट करते हैं, कोई भी चीज का मेजरमेंट करते हैं, किसी भी चीज का, तो क्या एरर आ सकता है? देखो बहुत सारे टाइप के एरर होते हैं। सबसे पहला जो एरर होता है वो हो सकता है दोस्तों इंस्ट्रूमेंटल एरर। क्या हो सकता है? इंस्ट्रू, पहला इंस्ट्रूमेंटल एरर। अब ये एरर में क्या हो सकता है, इंस्ट्रूमेंटल एरर में क्या हो सकता है कि समझ लो कि आप जो भी इंस्ट्रूमेंट से मेजर कर रहे हो, जैसे वर्नियर कैलिपर होता है, स्केल होता है, पट्टी होता है, आपका जो वो मेजरिंग टेप होता है, उससे मेजर कर रहे हो, लेकिन वो मशीन में ही, वो मेजरिंग टेप में, वो स्केल में, वो वर्नियर कैलिपर में गड़बड़ है, मतलब वो इंस्ट्रूमेंट ही खराब है। जो तराजू आप ले रहे हो मेजरमेंट करने के लिए, वजन नापने के लिए, वो जो तराजू आप ले रहे हो वो तराजू ही गलत है, उसमें कुछ तो गड़बड़ है, तो आपका आंसर मतलब जो वैल्यू आएगा वो भी गलत आएगा। तो ये एक एरर हो सकता है, मतलब एक गड़बड़ हो सकता है इंस्ट्रूमेंट, मतलब इंस्ट्रूमेंट में ही गड़बड़ है, तो ये हो सकता है। दूसरा और कौन सा एरर हो सकता है, ऑब्जर्वेशनल एरर। ऑब्जर्वेशनल एरर। अब ये गलती क्या होती है, इंसानों द्वारा होती है। जैसे कि समझ लो कि मैंने मेजर किया, मैंने क्या मेजर किया कि आ, इस साइड मैंने दो किलो वजन रखा, इस साइड मैंने आलू रखा, ठीक है, लेकिन मैंने ध्यान नहीं दिया कि ये जो बीच में कांटा आना चाहिए ना, कांटा इस प्रकार होता है कांटा, पहले वाला तराजू, पुराने जमाने वाला तराजू, अगर उसमें कुछ तो मैंने ध्यान नहीं दिया और ये इस तरफ था और मैंने बोला है हो गया दो किलो हो गया ले लो भाई, तो वो किसकी गलती थी, हमारी गलती थी। तो उसको मैनमेड एरर भी बोलते हैं, लेकिन हमारी देखने में गलती हुई, हमारी देखने में गलती हुई, ऑब्जर्व करने में गलती हुई, तो उसको हम लोग कहेंगे ऑब्जर्वेशनल एरर। ये हो गया दूसरा टाइप का एरर। फिर तीसरा टाइप का एरर होता है दोस्तों, इसके अलावा ऑब्जर्वेशन के अलावा और कौन सा एरर होता है अगर मैं बात करूं तो एक होता है दोस्तों थियोरेटिकल एरर, मतलब जो हमने पढ़ाई किया है उसमें ही कुछ गड़बड़ है। जैसे होता है ना, देखो हम जो भी चीज पढ़ते हैं या फिर हमारे सिलेबस में जो भी चीज लिखा होता है, जरूरी नहीं है कि वो हंड्रेड परसेंट सच हो। बहुत सारी चीज हमने पढ़ी है इंजीनियरिंग में, बहुत सारी चीजें पढ़ी है, हम लोग को बाद में पता चलता है कि नहीं वो थोड़ा गलत लिखा था उसमें, तो हो सकता है क्योंकि उसको भी लिखने वाला एक इंसान ही है, तो इंसान से तो गड़बड़ हो सकती है ना यार। बड़े बड़े ग्रेट साइंटिस्ट, बड़े बड़े ग्रेट मैथमेटिशियन, उनसे भी गलती होती है, और उसको करेक्ट कौन करता है, कोई दूसरा इंसान, हो सकता है उसने भी गलती हो, फिर उसको करेक्ट कौन करेगा, दूसरा इंसान, तो इस प्रकार की गलती होती रहती है। तो ऐसे कई सारे एरर्स है, थ्योरेटिकल एरर है, फिर एक और होता है दोस्तों इन्वायरमेंटल एरर। तो इस प्रकार से कई सारे एरर होते हैं जो हम लोग को ध्यान में रखने वाली चीजें होती है। हम लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं आज के लिए, जो कि है गिव रीजन, क्वेश्चन नंबर फाइव। ठीक है, चलो सॉल्व करेंगे इसको। गिव रीजन क्या बोलता है, it is not proper to measure, it is not proper to measure quantities by using body parts. मतलब क्या बोल रहा है, गिव रीजन, हम लोग को सवाल का जवाब दो कि क्यों हम लोग अपने बॉडी पार्ट्स का इस्तेमाल करके मेजर नहीं कर सकते। बहुत सारे लोग क्या करते थे, यहां से यहां का डिस्टेंस नापना है, ऐसा हाथ लेते थे। पुराने जमाने में क्या करते थे, ऐसा हाथ लेके ना इधर मापते थे, हाँ ये हो गया एक फीट हो गया, यहां से एक फीट हो गया, फिर यहां से दो फीट हो गया, यहां पे तीन फीट हो गया, इस प्रकार से मेजर करते थे। लेकिन मुझे एक बात बताओ, हर इंसान का हाथ सेम होता है क्या? <laughs> नहीं ना, किसी का हाथ लंबा हो सकता है, किसी का हाथ छोटा हो सकता है, तो ये गड़बड़ हो जाएगा। तो ऑब्वियसली हम लोग क्या बोल सकते हैं कि हम लोग बॉडी पार्ट्स का यूज करके मेजरमेंट नहीं कर सकते। तो मतलब मैं क्या लिखूंगा, बिकॉज बॉडी पार्ट्स जो होता है, body parts are not reliable, body parts जो है वो सबका सेम नहीं होता है, not reliable and different shape, और ये वैरी करता है पर्सन टू पर्सन, पर्सन से लेके एक पर्सन से लेके दूसरे पर्सन तक अलग अलग वैरी करता है, क्योंकि हर एक का शेप, साइज, हाथ का लंबाई सब अलग अलग होता है। तो इसके लिए हम लोग को यूनिट को, मतलब कोई भी चीज को मेजर करने के लिए हम लोग अपने हाथों का या फिर कोई भी बॉडी पार्ट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। सेकंड क्वेश्चन है, it is necessary to get the weights and measurement standardize at regular interval. Yes, बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि बिकॉज क्यों जरूरी है, क्योंकि हम अगर प्रॉपर तरीके से उसको स्टैंडर्ड है कि नहीं, जैसे एक किलो का वजन लिखा तो है उस पर, लेकिन अगर वो एक किलो हुआ ही नहीं तो, तो इसके लिए हम लोग को वेट करना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो डिफरेंट आ जाता है ना, difference because of difference in physical condition, अलग अलग फिजिकल कंडीशन, अलग अलग जगह पे आप जाओगे तो उस हिसाब से वो चेंज होता रहता है, मतलब प्लेस टू प्लेस जो है वो वैरी करता है। अलग अलग जगह पे जाओगे अलग अलग आपको फिजिकल कंडीशन देखने मिलेगा, तो उसके वजह से आपका जो स्टैंडर्ड वेट है वो फ्लक्चुएट कर सकता है। इसके लिए हम लोग को टाइम टू टाइम पे उसको चेकअप कराना जरूरी है कि क्या आप जो वजन इस्तेमाल कर रहे हो, जो स्टैंडर्डाइज जो मेजरमेंट वेट है, जो वजन है वो बराबर है कि नहीं, इस प्रकार से आप चेक कर सकते हो। क्लियर है, समझ में आ गया? तो बस यही था दोस्तों हमारा क्वेश्चन। जितने भी एक्सरसाइज के जो कॉन्सेप्ट क्वेश्चन थे हमने सॉल्व करा दिए हैं मोस्टली। तो बस आप लोग अच्छे तरीके से वीडियोस देखते रहो, कॉन्सेप्ट को क्लियर करते रहो, और उसके बाद जो एक्सरसाइज के जो Concept Solutions है उसको भी आप अच्छे से देख के आपके क्वेश्चन आंसर्स को लर्न कर सकते हो और अच्छे से अच्छे मार्क्स एग्जाम में ला सकते हो। ठीक है, क्लियर है? तो चलो फिर आज के लिए इतना ही है, इतना ही था वीडियो आज का। क्वेश्चन नंबर, चैप्टर नंबर सिक्स भी कंप्लीट हो गया, लेकिन आपको और भी, और भी कौन से कौन से चैप्टर्स के एक्सरसाइज के Concept Solution चाहिए मुझे जरूर से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, उसके हिसाब से मैं बना दूंगा। ठीक है, फटाफट से कमेंट करो। ठीक है, चलो आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर से बता देना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना, और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.